Hello everyone. In this lecture we are going to discuss the coronavirus vaccine और इसके India के ऊपर, इसके डेवलपमेंट के ऊपर जो India की कंट्रीब्यूशन हो सकती है और जो दुनिया में इस टाइम चल रहा है उस सारे सिनेरियो को। तो ये बहुत ही एक अच्छा आर्टिकल, एडिटोरियल का क्रेडिट जो दिया जा रहा है वो मिंट न्यूज़पेपर को दिया जा रहा है। मिंट में एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया हुआ था कि CORONA VIRUS की जो Vaccine डेवलप हो रही है उसका क्या सिग्निफिकेंस है India के लिए और India क्या रोल प्ले कर सकता है और India इस टाइम कहाँ स्टैंड कर रहा है। तो इस टाइम पूरी दुनिया में सिनेरियो क्या चल रहा है, पहले थोड़ा सा सिनेरियो जो इसमें डिस्कस किया हुआ है पहले उसे एक बारी देखते हैं और फिर हम India को पोजीशन करेंगे इस जगह पे। तो एक चीज़ जो इस टाइम कंसिडर की जा रही है वो ये है कि जो भी कंट्री सबसे पहले CORONA VIRUS Vaccine बनाएगी और अपने सारे सिटीजन्स को फुल इम्यूनिटी प्रोवाइड करवा पाएगी, उसके पास सबसे बेटर अपॉर्चुनिटी होने वाली है कुछ टाइम के लिए। एक विंडो डेवलप होगी अपने आप को बाकी कंट्रीज में के आगे इकोनॉमिकली लीड लाने के लिए। ऐसा क्यों? जो कंट्री अपने आप को पहले डेवलप करेगी, खुद सोच के देखिए, उस कंट्री के पास वर्क फोर्स आराम से हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे ऑफिस जा पाएगी, काम कर पाएगी और जो सोशल डिस्टेंसिंग और जितने प्रिकॉशंस हैं ये कम से कम उठानी पड़ेंगी, जिसके कारण जैसे इस टाइम पता ही है India की इकोनॉमी में ज़्यादातर small scale industries shut down हुई पड़ी हैं, वर्कर्स घर जा रहे हैं, इतनी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हुई हैं। अगर हमें फुल इम्यूनिटी मिल जाती है तो एक्चुअली India के पास चांस होगा आगे जाके कुछ टाइम में वर्ल्ड के आगे एक एग्जाम्पल बन के आने का कि एक स्टेबल इकोनॉमी, एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कैसे काम करती है। तो उसके लिए फिर से हमें एक चीज़ जो चाहिए वो है Vaccine, जिसके ऊपर मेन फोकस रहेगा। तो जो भी अपनी कंट्री में बनाएगा उसके पास ट्रिमेंडस इकोनॉमिक और जियोपॉलिटिकल एडवांटेज होगा। जियोपॉलिटिकल क्या है, ये आपके आंसर राइटिंग के लिए एक तरह से कीवर्ड भी होता है। जियोपॉलिटिकल इश्यूज होते हैं आपके आसपास के एरिया और लार्जर एरिया, जहाँ पे आप एक रीजन और ग्लोबल लेवल पे अपने आप का इन्फ्लुएंस कैसे बढ़ाते हैं। अब जिस कंट्री, जो कंट्री सबसे पहले Vaccine बनाएगी, ऑब्वियस ही है उस कंट्री के पास एक तो Vaccine का एडवांटेज है, वो किसे सप्लाई करना चाहेगी किसे नहीं सप्लाई करना चाहेगी। दूसरा, अपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स अट्रैक्ट करने के उसके अपने पोटेंशियल बढ़ जाते हैं। तो India के लिए अपनी फुल इम्यूनिटी बनाना, Vaccine अपने डेवलप करना, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव के साथ साथ हमारे ग्लोबल पावर के ड्रीम को भी ज़्यादा पास लेके आता है। ठीक है, ये one once in a century opportunity है। तो <clears throat> बेसिकली हो क्या रहा है इस टाइम, अगर बाकी ग्लोबल लेवल पे देखा जाए तो कंट्रीज़ कुछ अलग-अलग रूप जो अपना रही हैं, ठीक है। तो कुछ कंट्रीज़ के जैसे हम रूप देखेंगे, जैसे कि हमारे डोमेस्टिकली हम अभी भी लॉकडाउन, माइग्रेंट लेबरर्स और आपस की पॉलिटिक्स में फंसे हुए हैं। ऑपोजिशन पार्टीज़ और रूलिंग पार्टी आपस में एलिगेशन लगा रही हैं, एक से बढ़ के एक माइग्रेंट वर्कर्स को भे-, घर भेजने की कोशिश कर रही हैं। बल्कि सोचने वाली बात है कि अगर आप माइग्रेंट वर्कर्स को घर भेजते रहे तो जब फैक्ट्रीज अभी आप स्टार्ट करने की बात कर रहे हैं, अभी मई में भी स्टार्ट की और जून में भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसके बाद वर्क फोर्स कहाँ से आएगी? तो वो पॉलिटिकल इशू है, वो किसी और लेक्चर में किसी और एडिटोरियल के साथ हम डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा मेन टॉपिक रहेगा वो इसी के ऊपर ही फोकस रहेगा। तो India इतनी बड़ी कंट्री होने के बाद और स्पेशली जब डेवलपिंग कंट्री हैं और जब हम एम कर रहे हैं कि हम चाइना से आगे निकल पाएँ, इस पहले ही जब चाइना के अगेंस्ट नेगेटिव सेंटिमेंट हुआ है, India अफोर्ड नहीं कर सकता अपनी खुद की Vaccine development की ना तरफ फोकस करते हुए। तो हमारे यहाँ पे पार्टीशन होता है, डिवीजन, दोनों दो पार्टियों के या दो या दो से ज़्यादा पार्टियों के गुट बटे हुए हैं, वो जो आपस में एलिगेशन का काम करते रहते हैं। वेस्ट बंगाल के साथ तो आप सेंटर की टेंशन्स देखते ही रहते होंगे, सुनते ही रहते होंगे। तो वो क्लियरली ऑपोजिट डायरेक्शन में काम करने के लिए तैयार है। हमारे यहाँ पे कम्युनल टेंशन्स भी बढ़ी हुई हैं, स्पेशली CORONA VIRUS के केस के बाद तबलीगी जमात वालों के साथ जब उनके ऊपर एलिगेशन लगाए गए, बहुत लोगों ने, बहुत न्यूज़ चैनल्स ने बहुत बड़ा बड़ा के दिखाया कि उनकी लापरवाही कारण कोरोना बढ़ना शुरू हुआ। तो एक तरह से कम्युनल हेट्रेड पैदा करने की कोशिश की गई कोरोना के नाम पे। तो इस कारण भी हमारी कम्युनल टेंशन्स अलग से बढ़ी हुई हैं, ठीक है। और इस मामले में भी India में सोशल हारमोनी बनाने की कहीं कोशिश नहीं कर रहे। इंटरनेशनल फ्रंट पे चाइना हर जगह एग्रेसिवली मूव कर रहा है, जैसे आप देख ही रहे हैं। हमारी नॉर्दर्न जो बॉर्डर्स हैं, लद्दाख का एरिया हो गया या सिक्किम का एरिया हो गया, चाइना पूरी एग्रेसिवली अपनी बॉर्डर्स पे मूव कर रहा है। चाइना का इस टाइम सिर्फ चाइना India की बॉर्डर पे नहीं, साउथ चाइना सी में भी उसने दोबारा अपना इंटरेस्ट दोबारा शो करना शुरू किया और अपनी पावर एग्जर्ट करनी शुरू कर दी है। तो कोरोना के टाइम पे चाइना का स्पेशल इंटरेस्ट इन चीज़ों में क्यों जाग रहा है? ऐसा क्या हो रहा है चाइना के साथ जो अचानक उन्हें India की बॉर्डर में दिलचस्पी हो रही है या साउथ चाइना सी में दिलचस्पी दोबारा से बाकी कंट्रीज़ के मामलों में दखल देने में दिलचस्पी हो रही है?
सो बेसिकली चाइना के अगेंस्ट इस टाइम बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वाइड नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं। चाइना अगर इस टाइम अपने आप को पावरफुल, एग्रेसिव, सुपर पावर नहीं दिखा पाया तो ऑब्वियसली वर्ल्ड उसे कोरोना का जिम्मेदार और ज़्यादा मानेगा। तो इस टाइम वो साथ साथ एक साइड तो वो सॉफ्ट डिप्लोमेसी करने की कोशिश कर रहा है। सॉफ्ट डिप्लोमेसी कैसे करने की कोशिश कर रहे हैं कि यूरोपियन कंट्रीज़, जो साउथ यूरोपियन कंट्रीज़ है कुछ, जैसे कि इटली हो गया था, उनके लिए अपने डॉक्टर्स, मेडिकल सप्लाई सब कुछ भेजने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी साइड चाइना एग्रेसिव स्टैंड लेने की कोशिश कर रहा है। हमारे नहीं, यूएसए के अगेंस्ट भी, India हमारे अगेंस्ट तो खड़ा ही है, साउथ चाइना सी में जितनी कंट्रीज़ लगती हैं उनके अगेंस्ट भी, जापान के अगेंस्ट भी, और बहुत सारे रीजन्स में, ताकि वो लोगों में अपना, मतलब लोगों का मतलब है जो कंट्रीज़ हैं उनमें अपना जो ग्लोबल इस टाइम वो क्लाउड बना चुका है सारी दुनिया में, उसका जो इन्फ्लुएंस है वो दिखा सके कि ये कदम जो आप मेरे अगेंस्ट उठाने की सोच रहे हो, जो चाइना के अगेंस्ट स्टेप्स उठाने की सोच रहे हो, वो मत सोचो। इस टाइम मैं वो नहीं हूँ जो आज से तीस पैंतीस साल पहले था। तो चाइना अपने आप को अब सुपर पावर बनाने की कोशिश में कोरोना की पूरे इशू को साइडलाइन करने की कोशिश कर रहा है। अगर लेट्स सपोज चाइना और India के इश्यूज बढ़ते हैं और India को वो नेगोशिएशन पे लाना चाहता है, India की नेगोशिएशन में वो India से यही मांगेगा कि हम जो पूरी दुनिया एक इम्पार्शियल इंक्वायरी बिठाना चाहती है CORONA VIRUS क्यों शुरू हुआ और कैसे वो फैला और दुनिया को खबर क्यों नहीं हुई, ज़्यादातर कंट्रीज ऐसी कॉमन एक कमीशन बैठाना चाहती हैं। तो चाइना India से लिवरेज चाहेगा कि India इस कमीशन में पार्टिसिपेट ना करे बल्कि इसे वोट डाउन करे। ऐसे मामलों के लिए चाइना अपना एग्रेसिव स्टैंड उठा रहा है, ठीक है। तो ये सिर्फ हमारे साथ नहीं है। अमेरिका में इसमें जो पॉलिटिशियन है, पॉलिटिक्स है वहाँ पे, वो बाई पार्टीजन, वहाँ पे इस साल इलेक्शन होने हैं, तो दोनों पार्टीज एक दूसरे की ब्लेम गेम पे लगी है। जो कुछ वहाँ के डेमोक्रेट्स अपनी अपनी स्टेट्स में जो उनके गवर्नर्स हैं वहाँ पे जब वो लॉकडाउन कर रहे हैं अपनी अपनी स्टेट्स में ताकि CORONA VIRUS लिमिट हो सके, जो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी रिपब्लिकन्स की पार्टी है वो उससे बिल्कुल उल्टा काम कर रही हैं। वो लोगों को कह रही हैं कि आपकी फ्रीडम ख़त्म की जा रही है, आपको लॉकडाउन कैसे किया जा रहा है। सबको पता है कि हर देश को लॉकडाउन करना पड़ा है, हर देश को अपनी इकॉनमी एक बारी बंद करनी पड़ी है ताकि जो स्प्रेड है वो कहीं ना कहीं स्लो हो सके। तो इस मामले में पॉलिटिक्स इन्वॉल्व होना ये अमेरिका के लिए तो हार्मफुल है ही है, उनकी सोसाइटी डिवाइड होती है, उनकी पॉलिटिक्स डिवाइड होती है, उनकी इकोनॉमी भी डैमेज होती है। प्लस उसके साथ जो एफर्ट्स हैं, जो ग्लोबल एफर्ट्स हैं, अमेरिका एक टेक्नोलॉजी लीडिंग कंट्री है, वो भी वहाँ पे हैम्पर और डैमेज होते हैं, ठीक है। बिकॉज पॉलिटिश पॉलिटिशियंस जब एक ग्राउंड पे नहीं आते तो प्रॉपर फंडिंग, प्रॉपर सपोर्ट जो ऐसे इंस्टीट्यूशंस को चाहिए होती है वो नहीं मिल पाती है।
तो और भी उनकी आपस में चाइना के साथ भी टेक वॉर शुरू हुई हुई है, रशिया के साथ उन्होंने, अगर आपने कुछ टाइम पहले पढ़ा हो, दोनों की जो न्यूक्लियर आर्म्स ट्रीटी थी दोनों ने ब्रेक करनी शुरू कर दी है। उसके बारे हम किसी और लेक्चर में डिटेल में दोबारा स्टडी करेंगे। तो एक साइड तो CORONA VIRUS को चाहिए था, CORONA VIRUS की इस पूरे कोविड के पूरे pandemic जो हुआ हमारे साथ, इस pandemic के साथ हमें क्या चाहिए था, पूरी की पूरी दुनिया को एक साथ जुड़ के काम करना चाहिए था। इसके बजाय उल्टा असर हुआ है, पूरी दुनिया में फॉल्ट लाइंस दिखने लगी हैं, कहाँ कहाँ डिविजन्स हैं, कैसी कैसी डिविजन्स हैं, वो क्लियरली दिखने लगी हैं। जैसे कि यूरोपियन यूनियन को इससे पहले बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग यूनियन माना गया है। यूरोपियन यूनियन को समझा गया है कि ये आपस में बहुत स्ट्रांगली कंट्रीज स्टैंड करती हैं, एक दूसरे को प्रोटेक्ट करके रखती हैं और बहुत ही मानी गई एसोसिएशन है सारी कंट्रीज़ की। पर CORONA VIRUS के टाइम, कोविड के टाइम पे जब कोविड यूरोप में फैलना शुरू हुआ, तब इटली जैसे देश जो बहुत ज़्यादा इफेक्टेड थे, इटली स्पेन जैसे देश, उन्हें अर्जेंट फंडिंग की ज़रूरत थी, पैसा चाहिए था, पैसा कहीं से था नहीं। उन्होंने यूरोप यूरोपियन यूनियन उसके बैंक से मदद मांगने की कोशिश की, बाकी कंट्रीज़ से मेडिकल इक्विपमेंट और चीज़ें मांगने की कोशिश की। बाकी कंट्रीज़ जैसे कि स्टार्टिंग में उन्होंने बिल्कुल हेल्प करने, हेल्प तो क्या ही करनी, मना ही कर दिया कि हमारे पास खुद रिसोर्सेज नहीं है, हम क्या दें। तो यूरोप के अंदर जो यूरोपियन यूनियन के अंदर की जो फॉल्ट लाइन्स है वो भी क्लियर आ गई कि चाहे ये वर्ल्ड स्टेज पे एक साथ दिखते हैं, पर आपस में जब भी मुसीबत आएगी ये हमेशा अपने अपने इंटरेस्ट को ही हर कंट्री भागेगी। क्लियर? तो last week World Health Assembly में, अब धीरे धीरे जब कोविड कंट्रोल होता जा रहा है तो ला इसके बीच में last week World Health Assembly हुई है, ठीक है, सारे मेजर कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है। इस असेंबली में एक चीज़ जो अच्छी निकल के आई है वो ये है कि सारी कंट्रीज़ जैसे चाइना, यूरोपियन यूनियन, India जैसी कंट्रीज़ ने, इन सब ने फैसला किया है कि एक पेटेंट का पूल बनाया जाए। पेटेंट के पूल में क्या होगा, लेट्स सपोज जैसे तुम आप कोई भी मेडिकल इंस्ट्रूमेंट या कोई भी दवाई जो ऐसे pandemic के टाइम यूज़ हो सकती है, ऐसी दवाइयाँ कई बारी पेटेंट की होती हैं कंपनी के पास, तो कंपनी के पास ही राइट्स होते हैं कितने में बेचना है, कितनी सप्लाई करनी है। तो इसके कारण क्या होता है कि ऐसी टेक्नोलॉजीज़ बहुत महंगी हो जाती हैं और उनकी अवेलेबिलिटी मार्केट में बहुत कम हो जाती है। इस टाइम हमें एहसास हो गया है कि कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिसकी ज़रूरत pandemic के टाइम सबको पड़ जाती है। जैसे वेंटिलेटर्स के पीछे सारी दुनिया भागी, हाइड्रो क्लोरोक्विन मेडिसिन के पीछे हर कोई भागा। India सप्लायर है सबसे बड़ा, तो India ने ज़्यादातर सप्लाई पर पूरी भी करने की कोशिश की, पर हमारी अपनी भी ज़रूरतें हैं, चाहे वो पेटेंटेड नहीं है, सिर्फ एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ मैं।
तो ये सारे के सारे ऐसे आने वाली भी, जैसे कोरोना कोविड की भी कोई जो Vaccine आएगी उसे भी एक पेटेंट फ्री पूल में रखा जाए, या अगर किसी कंट्री किसी कंपनी ने पेटेंट फाइल भी किया है उसे पेटेंट ना मिले और वो हर कंट्री में आराम से बनाई जा सके और सबको मिल सके। <clears throat> तो ऐसी दवाइयों को हम जेनरिक मेडिसिन्स भी कह देते हैं। अगर मेडिसिन की बात करो, इंस्ट्रूमेंट होगा तो इंस्ट्रूमेंट जो कंपनी डेवलप कर पाएगी वो भी कर पाएगी अगर पेटेंट नहीं हुआ। जेनरिक मेडिसिन्स का India लीडर है। हम दुनिया की 50% सप्लाई के करीब, फिफ्टी सॉरी यूके की हम 47% जेनरिक मेडिसिन्स की सप्लाई, और दुनिया भर की अगर सिर्फ एड्स की बात करूं, एड्स की जो मेडिसिन्स चाहिए, जो एंटी रेट्रोवायरल वायरल मेडिसिन चाहिए, दुनिया भर की हम 80% जेनरिक मेडिसिन जो एड्स की और सस्ती दवाइयाँ आने लगी हैं वो India सप्लाई करता है 80%। तो India ऐसी मेडिसिन जो पेटेंट फ्री हैं और ज़्यादातर पब्लिक Health इमरजेंसी के लिए चाहिए, India का फार्मा सेक्टर इन्हें बनाने में बहुत ज़्यादा सक्षम भी है और इन्हें बनाने में बहुत ज़्यादा कामयाब। अपना खुद का हमने एक बहुत बड़ा वर्ल्ड स्फीयर इसमें बना के रखा हुआ है। हर कंट्री हमारे ऊपर डिपेंड करती है अगर उन्हें सस्ते में दवाइयाँ चाहिए। हमारे अपने यहाँ पे एक स्कीम जो सरकार की तरफ से है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य जो प्लान है, जिसके अंडर तुम्हारी आरोग्य केमिस्ट शॉप्स भी ओपन की जा रही हैं, मेडिसिन भी सस्ते में कुछ ज़रूरत की जा रही है, ये सब कुछ इसी के अंडर ही योजना है ये तो वाई भी। तो India सस्ती मेडिसिन की मार्केट है, पर हमें क्या चाहिए, हमेशा पेटेंट फ्री मेडिसिन चाहिए। ये अब बहुत बड़ी चीज़ है कि आने वाली मेडिसिन कोविड की पेटेंट फ्री आएगी या नहीं आएगी। जैसे वर्ल्ड Health असेंबली ने तो चाहे बोला, इसका अमेरिका भी पार्ट है, यूएसए भी पार्ट है इसका, पर यूएसए ने ऐसे किसी भी रेजोल्यूशन से के ऊपर साइन करने से मना कर दिया पेटेंट के ऊपर। तो अमेरिका का इसमें क्लियरली मोटिव दिखता है कि अगर अमेरिका ऐसी Vaccine सबसे पहले डेवलप करता है तो अमेरिका इसे हाई प्राइजेस पे, प्राइवेट कंपनीज है वहाँ पे, तो कंपनीज वहाँ पे उन्हें पेटेंट भी मिलेगा, वो हाई प्राइजेस पे भी बेचेंगे और अमेरिका इसकी तरफ पूरा का पूरा इकोनॉमिक बेनिफिट उठाने की कोशिश करेगा। वो शायद ऐसी कंट्रीज़ को हेल्प ज़रूर कर दे जो उसके फेवर में है, जो उसके अलाइज हैं, पर जो उसके साथ जो उसके नहीं काम कर रहे हैं, जैसे पाकिस्तान ही हो गया, पाकिस्तान की वो स्टार्टिंग में आर्म पुलिंग ज़रूर कर सकता है ताकि पाकिस्तान तालिबान के ऊपर जोर दे और तालिबान को पीस टॉक्स पे और ज़्यादा आगे प्रेशराइज करे। चाहे इनमें पीस टॉक्स हुए हैं पर अभी भी अफ़गानिस्तान में लगातार हमले होते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अमेरिका के ऊपर दोबारा प्रेशर अगर तालिबान की तरफ से आता है तो वो पाकिस्तान की ही आर्म ट्विस्ट करेगा ताकि पाकिस्तान अपना काम करे और तभी उसे ऐसी मेडिसिन मिलेगी। India से भी वो कुछ एक्सपेक्ट करेगा, यूरोपियन यूनियन से भी कुछ एक्सपेक्ट करेगा। चाइना अगर उससे पहले नहीं डेवलप कर पाया तो चाइना को तो क्लियरली पूरी की पूरी उसकी आर्म ट्विस्टिंग करके फिर ही कहीं जाके मेडिसिन प्रोवाइड करवाएगा। तो देखने वाली बात होगी कि अमेरिका कैसे पेटेंट, because अभी के लिए तो उसने मना कर दिया है साइन करने से ऐसी किसी भी चीज़ के लिए, तो वो अपनी कोई भी टेक्नोलॉजी इस पूल में नहीं डालेगा। यूरो यूरोप चाहे डालेगा पर अमेरिका नहीं डालेगा, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। चाइना अपने इस पॉलिसी से, मतलब जो कोरोना फैला है, अपना ही जो उसकी इमेज डैमेज हुई है, उससे अब वो थोड़ा सा बाहर आने की किस तरह से कोशिश कर रहा है। तो हार्ड पावर जैसे वो हमारे बॉर्डर्स पे दिखा रहा है, सॉफ्ट पावर का मैंने तुम्हें एक एग्जांपल दिखाया कि वो डॉक्टर्स जैसे हर जगह भेज रहा है, मेडिकल सप्लाईज भेज रहा है, वैसे ही चाइना, अब चाइना के प्रेसिडेंट ने पहले ही डिक्लेयर कर दिया कि अगर चाइना में मेडिसिन बनती है उसे ग्लोबल पब्लिक गुड के तौर पे मार्क कर दिया जाएगा। ग्लोबल पब्लिक गुड का मतलब है कि वो सबको अवेलेबल होनी चाहिए, सबको प्रोवाइड की जानी चाहिए <clears throat> क्योंकि चाइना के ऊपर पहले ही ब्लेम है कोविड शुरू करने का, तो चाइना कहीं ना कहीं चाहेगा कि उसका ये ब्लेम इस अच्छे जेस्चर से या तो कम हो जाए, ठीक है, या ख़त्म हो जाए अगर लोग उसे अच्छा समझने लग गए तो इस चीज़ में वो इस चीज़ को यूज़ करना ज़रूर चाहेगा, ठीक है। अ, <clears throat> हम तो अब आ, ये तो सब कुछ वही है। हाँ, अब बात आती है इस सब में India का क्या रोल है। देखो India, मैंने तुम्हें पहले ही बताया, India वर्ल्ड लीडर है Vaccine मैन्युफैक्चरिंग में। हम कहाँ लैक करते हैं? हम लैक करते हैं Vaccine development में। India का जो फार्मा सेक्टर है, जो मेडिसिन्स रिसर्च से लेके डेवलपमेंट तक का काम करता है और बाद में प्रोडक्शन का काम करता है, हम प्रोडक्शन में तो वर्ल्ड लीडर है, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। पर जब बात आती है रिसर्च की, रिसर्च हमारे यहाँ पे ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, हमारे यहाँ पे रिसर्च है ही नहीं एक तरह से, ठीक है। रिसर्च यहाँ तो है ही नहीं, यहाँ बहुत ही लिमिटेड है। हम बस पेटेंट, किसी टेक्नोलॉजी के पेटेंट फ्री होने की वेट करते हैं ताकि उसे लार्ज स्केल पे बना सकें, क्वांटिटी में बनाएंगे, सारी दुनिया में बेचेंगे, उससे पैसे कमाएंगे। तो इसके कारण क्या है कि अब जब Vaccine development की रेस चल रही है, इसमें India बहुत पीछे है। हमारा जो बायोटेक्नोलॉजी का, बायोटेक का पूरा सेक्टर है, जिस जो एक्चुअली डेवलपमेंट में साथ देता है, जो एक्चुअली, हाँ, बढ़ाने के लिए बूस्ट चाहिए, अगर Vaccine बनानी है तो बायोटेक, टेक सेक्टर को बढ़ाने की ज़रूरत है, उसमें रिसर्च करने की ज़रूरत है। ये हमारा बहुत ही स्मॉल है, यहाँ पे ये सेक्टर बहुत ही छोटा है, बहुत ही कम रिसर्च हो रही है और बहुत ही इसमें अभी ज़्यादातर कंपनीज अभी स्टार्टअप हैं जो प्रॉफिटेबल भी नहीं हुई हैं, तो वो अपना खुद का रिसर्च तो ज़्यादा बड़े लेवल पे कैरी आउट भी नहीं कर पाती। दूसरा, अगर उन्हें कोई रिसर्च करनी भी है तो वो डिपेंड करती हैं कहीं ना कहीं से उन्हें फंडिंग आ जाए। तो ऐसे मामले में सरकार को और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को और India के वेल्दी जो इन्वेस्टर के तौर पे कभी सोचते हैं कहीं इन्वेस्ट करने का, उन्हें ऐसे बायोटेक में इन्वेस्ट करने का सोचना चाहिए ताकि India का बायोटेक सेक्टर ग्रो करेगा, तभी एक्चुअली जाके India का फार्मा सेक्टर जो अब एक स्टैगनेंट पोजीशन पे आने लग गया है वो दोबारा से ग्रो करना शुरू करेगा। ठीक है, तो इस रेस में India इसी चीज़ के लिए पीछे थोड़ा सा रह रहा है। हमें हर टाइम हम फंसे हुए हैं इस टाइम, एक साइड पे तुम्हारी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं और एक साइड पे तुम्हारा चाइना है, इन दोनों के बीच में India फंसा हुआ है। अगर हम आने वाले टाइम में एक वर्ल्ड पावर बनना चाहते हैं <clears throat> तो हमें अपना बायोटेक सेक्टर डेवलप करना पड़ेगा। बायोटेक सेक्टर को शायद स्टार्टिंग में गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी चाहिए होगी कि गवर्नमेंट एक तो फेवरेबल पॉलिसीज़ बनाए, दूसरा सॉफ्ट लोन से लेके कुछ ग्रांट्स प्रोवाइड करनी शुरू करे कुछ पोटेंशियल स्टार्टअप्स को जो आगे जाके और ग्रो कर पाए। और India एक Vaccine manufacturer से आगे बढ़ के एज अ Vaccine development का रोल प्ले करना शुरू करे, तभी वर्ल्ड लेवल पे जो हम रिस्पेक्ट सीख करते हैं वो हमें मिले। ये था आज का एडिटोरियल, इसे ध्यान से पढ़िएगा। आपके GS III का पार्ट बनता है, इंडियन इकोनॉमी का भी पार्ट बनता है और उसी में ही आपका Health भी आ जाता है। ठीक है, Health Infrastructure का जो टॉपिक है वो भी GS III का पार्ट है। तो अगर आप अलग-अलग फोल्डर्स बना रहे हैं, इस पूरी फाइल का प्रिंट आउट ले सकते हैं हमें आ, बाकी करंट अफेयर्स के साथ पूरा का पूरा जो आपको अगर प्रिंट आउट चाहिए तो आप हमें इस पर व्हाट्सएप करके हमारे EDITORIALS और डेली न्यूज़ रिसीव कर सकते हैं। फ्री में आपको सप्लाई होंगी। उसके बाद ये न्यूज़ एनालिसिस भी आपको भेज दी जाएगी। Thank you.